Relative velocity बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, समझना बहुत ज़रूरी है। इस पे बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आपके एनसीईआरटी में भी है और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसके पहले मैं एक पॉइंट डिस्कस करना चाहता हूँ आपसे। आप सभी इसमें से ट्रेन में बैठे होंगे ज़रूर। तो सपोज आप ट्रेन ए में बैठे हो, you are travelling in train A, और पैरेलल ट्रैक पे ओपोजिट डायरेक्शन से ट्रेन बी आती है। तो आपने कभी देखा है, ये फील किया है कि भी जो क्रॉसिंग है वो बड़ा फास्ट होता है, इवन कि हम ऑब्जर्व भी नहीं कर पाते कि सामने वाले ट्रेन में लिखा क्या है, बहुत फास्ट क्रॉस करके। एक्चुअल में उतनी वेलोसिटी तो होगी नहीं। जब आप प्लेटफॉर्म पे बैठे होते हैं और जब, अ, ट्रेन को ऑब्जर्व करते हैं तो उतनी वेलोसिटी, उतनी स्पीड में जाता नहीं दिखता ये। एट द सेम टाइम जब आप कोचिंग से घर जा रहे हो, स्कूल से घर जा रहे हो, अगर आप स्कूटी में जा रहे हैं, तो अब अगर स्कूटी में जा रहे हैं तो दो बंदे एक साथ एक ही डायरेक्शन में बात करते हुए जाते हैं। अगर हम लोग बराबर वेलोसिटी मेंटेन कर ले तो बिल्कुल आमने सामने दोनों रेस्ट पे दिखते हैं, मतलब आराम से बात करके जा सकते हो। वही चीज़ मैं यहाँ पे बताऊँ कि भी दो पैरेलल ट्रैक पे अगर दो ट्रेनें एक साथ जा रही हो, बहुत कम ऐसा होता है, लेकिन अगर ऐसा हो सकता है तो आप सामने वाले ट्रेन की सारी चीज़ें देख सकते, समझ सकते, लिख सकते। ओके, तो यहाँ पे वेलोसिटी में तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, जो वेलोसिटी ट्रेन की थी वो तो थी, लेकिन ऑब्जर्वर के अलग-अलग पोजीशन पे होने से आप जो ऑब्जर्व कर रहे थे वो अलग आ गया। भाई अगर ट्रेन की वेलोसिटी मैं कह दूं कि भाई फिक्स्ड है यार, कि वो 100 किलोमीटर पर आवर में ही चलता है, तो भाई ट्रेन ए और ट्रेन बी में तो कुछ फ़र्क नहीं, ये भी 100 से जा रहा है और ट्रेन बी भी 100 से चल रही। लेकिन क्या हुआ, जब पैरेलल ट्रैक पे थे तो आपने जो ऑब्जर्व किया, मोशन के इम्पैक्ट को जो ऑब्जर्व किया वो, और यहाँ पे जो इम्पैक्ट ऑब्जर्व किया वो, दोनों बिल्कुल डिफरेंट था। इम्पैक्ट कहने का मतलब यहाँ पे मैं एक्सपीरियंस से बात कर रहा हूँ कि आप क्या फील करते हो, क्या एक्सपीरियंस करते हो। थोड़ा और आगे चलते हैं। अगर हम लोग देखें, अगर ट्रेन के अंदर ही देखें तो ट्रेन में मान लो ये ए और ये बी है, तो अगर ट्रेन मूव कर रहे, ट्रेन 100 मीटर पर सेकेंड से, हाँ, 100 किलोमीटर पर आवर से ये मूव कर रहा है, बट ए और बी, अगर ए बी को ऑब्जर्व करेगा तो क्या दिखेगा, रेस्ट पे दिखेगा। लेकिन अगर कोई ग्राउंड पे बैठा है, अगर कोई बंदा ग्राउंड पे बैठा है, प्लेटफॉर्म पे बैठा है, ठीक है, तो अगर ये प्लेटफॉर्म पे बैठा है तो इसको ये पूरी ट्रेन मूव करती हुई दिखेगी। अगर ये कहीं से देख पाएगा ए को बी को, तो दोनों ट्रैवल करता हुआ दिखेगा विद सम वेलोसिटी, जो उस ट्रेन की वेलोसिटी होगी। ठीक है, इसके बाद अगर मैं कहूं कि अगर ये, ये जो बी है, अगर ये बी इस ट्री को ऑब्जर्व करता है तो क्या दिखेगा इसको, मूव करता हुआ दिखेगा। अगर ये बी ट्री को ऑब्जर्व करेगा, ट्री को देखता है तो मूविंग ट्री दिखता है इसको। आपने भी ऑब्जर्व किया होगा ट्रेन से बाहर ट्री को देखो तो। लेकिन इस बंदे के लिए ये ट्री जो है वो रेस्ट पे दिखेगा। तो ये जो हो रहा है, ये जो गड़बड़ हुआ, ये जो घपला दिख रहा है, वो रिलेटिव वेलोसिटी की वजह से। और तो और जो हम लोग अभी तक पढ़ रहे होते तो सब कुछ इक्वेशंस यूज़ कर रहे होते मोशन के, जो आप कुछ भी लिख लो, like S equals U T plus half A T square या V square equals to U square plus two A C, जो भी लिखते थे आप, वहाँ पे हमने सोचा ही नहीं ऐसा कोई ऑब्जर्वर भी कुछ है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो कुछ भी हम लोग यूज़ कर रहे थे वो with respect to ground use कर रहे थे। और एक चीज़ आपने देखा होगा कि ये सब कुछ अलग तब दिख रहा है जब ऑब्जर्वर, जो ऑब्जर्व करने वाला है, वो मूव करने लग गया। ऑब्जर्व करने वाला जब मूव करने लग गया तब अलग-अलग चीज़ें दिखनी शुरू हुई जो अनयूजुअल था। ठीक है, अब देखिए इसको समझते हैं कि हुआ क्या होगा। बहुत सिंपल तरीका है। अभी पहले मैं वन डायमेंशन में बताऊंगा, फिर इसको टू डी में ले जाएंगे जहां से कुछ अच्छे सवाल बन सकते। अब आप देखो, मान लो ये है एक पैरेलल ट्रैक बना हुआ है, एक सिंपल ट्रैक की बात करें, एक ट्रैक है और वहां पे कार ए और कार बी, दो कार हमने दिखाया यहाँ पे, दोनों मूविंग कार है, देखना समझना। और car A and car B, car A इस तरफ, this is car A, this is car B, और एक और कार है यहाँ पे, that is car C. देखना बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी के भी एक्सरसाइजेज में गिवन है जो रिलेटिव वेलोसिटी से बनेगा, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। And this one is car C. ठीक है, यहाँ तक समझ पा रहे हैं हम लोग। तो इसमें देखिए सबसे पहले हम लोग ए और बी से देखना शुरू करते हैं। Suppose velocity of A is 5 metre per second and velocity of B is 10 metre per second. ठीक है, अभी आप पहले ए और बी को सोचते हैं, समझते हैं, फिर सी पे चलेंगे हम लोग, ठीक है ना। और यहाँ पे अभी जो दिख रहा है, ब-, अ, जो जिस टाइम पे हमने ये ऑब्जर्वेशन लिया हुआ है, उस टाइम पे ए और बी के बीच का जो सेपरेशन था, सपोज it was 100 metre. उस टाइम पे जो ए और बी के बीच का जो सेपरेशन था वो 100 मीटर था। ये गिवन था किसी टाइम पे जब हमने लिया तो ये, ये 100 मीटर आ गया।
ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हमने जो कुछ भी लिखा हुआ है वो ग्राउंड के फ्रेम से लिखा हुआ है, क्योंकि velocity of A is 5 metre per second. जब इस बंदे को, ये जब ग्राउंड पे बैठा है तो यहाँ से जब ये ऑब्जर्व कर रहा है तो इसको दिख रहा है ये 5 मीटर पर सेकेंड से और ये 10 मीटर पर सेकेंड से। ठीक है, अब मान लो आफ्टर 1 सेकेंड क्या होगा, आफ्टर 1 सेकेंड क्या हो जाएगा, ये कार थोड़ा मूव कर जाएगा। तो आप देखेंगे after 1 second car displace होके थोड़ा आगे आ गया, ठीक है, और at the same time car B ये भी डिस्प्लेस होके थोड़ा आगे आ गया, ऐसा लिख सकते हैं। और ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ ये कितना हुआ, 5 मीटर। ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ ये कितना हुआ, 10 मीटर। वाई? बिकॉज हमने टाइम 1 सेकेंड लिया हुआ है और इसकी जो वेलोसिटी है it is 5 metre पर सेकेंड और इसकी जो वेलोसिटी है it is 10 metre पर सेकेंड। तो आफ्टर 1 सेकेंड ये 5 मीटर आगे को ट्रैवल कर गया और ये 10 मीटर इस तरफ को ट्रैवल कर गया, लिख सकते हैं। अब अगर हम लोग देखें तो भी अगर बी मूव नहीं कर रहा होता, अगर बी मूव नहीं कर रहा होता तो इस कार के और बी पॉइंट के बीच का डिस्टेंस कितना होता, 100 माइनस 5, 95। अब इसको मैं थोड़ा अलग तरीके से कहता हूं कि भाई ए बी को ऑब्जर्व कर रहा है, कार ए, कार ए के अंदर जो ड्राइवर बैठा है ये बी को ऑब्जर्व कर रहा है। तो शुरू में बिफोर 1 सेकेंड जो सेपरेशन था it was 100 metre. After 1 second between A and B the separation becomes 100 minus 5 minus 10, ये भी 5 मीटर और ये 10 मीटर, तो कितना हो गया 100 माइनस 15 हो जाएगा। तो क्या लिख देंगे आप इसको, 85 मीटर लिख सकते। मतलब अगर टोटल देखें इसमें तो 100 जो पहले था इसमें 15 रिड्यूस हुआ है। 15 क्या हुआ, रिड्यूस हुआ। मतलब क्या हुआ, but this car, car A is moving with 5 metre per second, तो after 1 second separation between A and B 5 से रिड्यूस होना चाहिए था, ये 15 से क्यों हो गया? Because B is also moving with 10 metre per second. तो अगर मैं यहाँ पे ए को ऑब्जर्वर बनाता हूँ तो जब ए बी को ऑब्जर्व कर रहा है तो एक सेकेंड में जो चेंज आ रहा है वो 15 आ रहा है। और क्लियरली देखेंगे this is the sum of these two velocities. मतलब जब भी हम लोग मूविंग ऑब्जर्वर की बात करेंगे, जब भी हम लोग मूविंग ऑब्जर्वर की बात करते हैं तो उसको ऐसा लिखा जाता है लाइक वी बी ए, मतलब क्या हो गया वी बी ए, इसका मतलब क्या पढ़ेंगे, velocity of, velocity of B, जो पहले आ रहा है उसकी वेलोसिटी लिख रहे हो आप, velocity of B relative to, relative to जो बाद में आया ए, लिख सकते। तो अगर ए ऑब्जर्वर है और बी ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है तो क्या हुआ, दोनों की वेलोसिटी को सम कर दिया हमने, ऐड कर दिया। तो इन दिस सिचुएशन जो velocity of B with respect to A आया, ये V A plus V B आ गया, क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में किस तरह से हुआ समझ आ रहा है। तो मतलब जब आप मूव, अगर ये कार रेस्ट पे हो जाए, इस कार की वेलोसिटी को गायब कर दें आप, तो आफ्टर वन सेकेंड जो, अ, सेपरेशन में कमी आएगी, जो जितना सेपरेशन कम होगा, that would be only ten metre. मतलब सिर्फ इसकी वेलोसिटी से जो अभी तक हम लोग ग्राउंड के फ्रेम में कर रहे थे। तो देखो जब ऑब्जर्वर मूव करना शुरू करता है तो जो एक्चुअल वेलोसिटी, एक्चुअल कहने का मतलब यहाँ पे सीधा एक जो स्टेशनरी फ्रेम मतलब ग्राउंड फ्रेम से जो वेलोसिटी है उससे कुछ अलग दिखता है। और अलग कैसे दिखता है, जब ऑपोजिट डायरेक्शन होगा तो आप ऐड करोगे। जब भी ऑपोजिट डायरेक्शन में दो बॉडीज ट्रेवल कर रहे हैं तो क्या होगा, वेलोसिटी के को हम लोग क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है। अब आगे देखते हैं, अगर एक ही डायरेक्शन में दोनों मूव कर रहा होता तो क्या होता। अब हम लोग दूसरा सिचुएशन लेते हैं कि भाई car A, this is moving, this car A is moving towards positive x axis with 20 meter per second and car B is moving with 10 meter per second along same direction. अब देखो initial separation between these two is 100 meter, ये गिवन है, 100 मीटर गिवन है। आफ्टर वन सेकेंड, आफ्टर वन सेकेंड क्या हो जाएगा, अगर हम लोग आफ्टर वन सेकेंड की बात करें तो ये कार थोड़ा आगे मूव कर जाएगा और ये कार भी आगे मूव कर जाएगा। तो देखो ए से अगर देखेंगे तो A is moving with 20 metre per second, तो देखो एक सेकेंड में ये 20 मीटर आगे चला गया। मतलब जो separation between A and B T zero पे 100 मीटर था, वो अब क्या होगा, आफ्टर वन सेकेंड कितना हो जाएगा, क्योंकि ये भी कुछ आगे चल पड़ा है, कितना, 10 मीटर। तो अगर मैं अब सेपरेशन देखूँ, 100 मीटर कब था, एट टी जीरो जो सेपरेशन था it was 100 metre per second. After one second अब जो सेपरेशन है D dash, it will be 100। इसने रिड्यूस किया, 20 आगे चला गया तो माइनस ट्वेंटी, लेकिन सामने वाला भी आगे खिसक गया है, मतलब अब ये ए की न्यू पोजीशन है और ये बी की न्यू पोजीशन है। तो अगर ए नहीं चल रहा होता तो सेपरेशन 10 से बढ़ गया होता, और अगर बी नहीं चल रहा होता तो ये सेपरेशन 20 से पूरी तरह से कम हो गया होता। Since B is also moving तो क्या हो जाएगा, प्लस टेन लिख दिया। तो ये कितना आ गया? माइनस, तो ये 90 हो जाएगा, 90 मीटर। भाई पहले सेपरेशन 100 मीटर था, now it is 90 metre, but A is moving with 20 metre per second. A जो है वो बी की तरफ 20 मीटर पर सेकेंड से चल रहा था, लेकिन सेपरेशन 90, मतलब जो 80 होना चाहिए था वो 90 है, because of velocity of this car. ये चल रहा है, इसने इफेक्टिव जो सेपरेशन था जो होना चाहिए था उसको उसने कम कर दिया। तो यहाँ पे अगर मैं ए से ऑब्जर्व करना शुरू करता हूँ, अगर मैं ए पे हूँ, ए से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो देखोगे कि velocity of B with respect to A, ठीक है, या velocity of A with respect to B, दोनों कुछ कम हो गया, जितना ग्राउंड से दिखता था उससे कुछ अलग आया। इसको मैं अगर थोड़ा ऐसा दिखाऊं तो 100 लिख सकते हैं ना, इसको मैं ऐसा कर लूं माइनस ट्वेंटी माइनस टेन, दोनों तरफ से देखो, ये इसको अप्रोच कर रहा था, ये सेपरेशन को कम करने की कोशिश कर रहा था, ये सेपरेशन को बढ़ाने की कोशिश कर रहा था, ये 10 से बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, बट सेपरेशन कम हो रहा है because this body is moving with 20 metre per second. मतलब जब भी सेम डायरेक्शन में तो दोनों की वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड एक दूसरे में सब्ट्रैक्ट होता है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता वी ए बी, मतलब मैंने यहाँ बताया ये बिल्कुल वैसा ही होगा कि वी बी ए लिखा है, मतलब velocity of B relative to A, और अगर वी ए बी लिख दिया है तो this is velocity of, this is velocity of A relative to B लिख सकते हैं ना। और यहाँ पे क्या होगा, V A minus V B, V A minus V B. Similarly अगर हमें वी बी ए लिखना होता, अगर हमें वी बी ए लिखना होता, velocity of B with respect to A, तो मैं क्या करता, V B minus V A लिख सकते। तो क्लियरली दोनों जो है ओपोजिट साइन का आ रहा है, मतलब मैं यहां से अगर लिखना चाहूं इसको वेक्टर फॉर्म में लिख दूं तो वी ए बी और वी बी ए ऐसा आ सकता है, बट माइनस साइन लिखना पड़ेगा because इसको मैं ऐसा लिख सकता minus V A, V A minus V B, यहां से लिख सकते हैं ना। बट दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो क्या होगा, इक्वल आएगा। अभी हम लोग ध्यान रखना motion in in a straight line पे बात कर रहे हैं, टू डी में भी इसको यूज कर सकते, कैसे करेंगे उसको इम्प्रोवाइज कहाँ पे करना वो मैं बताऊंगा। तो यहाँ तक तो समझ आया कि भाई velocity of A with respect to B या with relative, relative to B, मतलब वी बी ए लिखा है, it means इसको क्या पढ़ेंगे आप, velocity of B relative to A, और अगर ए बी लिखा है क्या पढ़ेंगे, velocity of A relative to B. तो यहाँ तक समझ आ गया। तो देखो अभी आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अगर एक ही डायरेक्शन में दो बॉडी मूव कर रहा है तो रिलेटिव वेलोसिटी अगर एक दूसरे के रिस्पेक्ट में लिखेंगे तो सब्ट्रैक्ट करना है, ओपोजिट डायरेक्शन में क्या करना है, ऐड करना है। आपके एनसीईआरटी के देखोगे, एनसीईआरटी में कुछ क्वेश्चंस लाइक, अ, 3.8 बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, town A and town B वाला, इसके साथ ही उसको अपलोड किया हुआ है, वो जो सॉल्यूशन है उसका वो भी देखिएगा। तो यहाँ तक समझ आ रहा है, वेरी गुड। अब देखिए आपने V B A V A B कैसे लिखते हैं वो आपने लिख लिया। एग्जैक्टली इसी पैटर्न पे अगर मैं एस को डिस्प्लेसमेंट लिखता हूं तो अगर कहीं पे एस ए बी लिखा है इसका मतलब क्या हो जाएगा, displacement, displacement of A relative to B, याद रहेगा, displacement of A relative to B लिख सकते। सिमिलरली एस बी ए का मतलब आप लिख लोगे। कहीं पे अगर ए से अगर मैं एक्सेलरेशन लिखता हूं तो ए बी लिख दूं तो क्या होगा, acceleration of, acceleration of A relative to B लिख सकते। यहां तक समझ आ रहा है। अब देखिएगा मेथड वही होगा। अगर मान लो दो बॉडी, एक ही मान लो दो बॉडी को हमने फ्री फॉल हो रहा है, अगर मान लो बॉल ए और बॉल बी, इन दोनों का फ्री फॉल हो रहा है, और मैं पूछता हूँ acceleration of A with respect to B कितना लिखोगे, बताएं। दोनों का फ्री फॉल हो रहा है। फ्री फॉल कहने का मतलब दोनों के पास जो एक्सेलरेशन है वो जी है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और दोनों एक ही डायरेक्शन में, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, जी माइनस जी कितना आ जाएगा, जीरो लिख सकते। इसलिए अगर दो बॉडी को प्रोजेक्ट करेंगे तो एक बॉडी से दूसरे को देखोगे तो स्ट्रेट लाइन पे मोशन दिखेगा, वो पैराबोलिक नहीं दिखेगा। ये बात आपको समझ आनी है जब हम लोग प्रोजेक्टाइल में जाएंगे। तो यहाँ तक तो समझ आ गया। अब हम बहुत एक इंपॉर्टेंट चेंज देखते हैं। अभी हम लोगों ने जो पहले इक्वेशंस पढ़े हुए, आपको याद होगा आपने पढ़ा है S equals U T, S equal to U T plus half A T square. आपने एक और इक्वेशन पढ़ा है V square equal to U square plus two A S, और आपने ये भी पढ़ा है V equals U plus A T. ठीक है, अब यहाँ पे देखना, ये जो मैंने अलग-अलग करके लिखा है इसका एक मतलब है। अभी तक जब हम लोग इन तीन इक्वेशंस को यूज़ करते थे तो कभी नहीं सोचते थे रिलेटिव टू ए और relative to B, relative to C, कुछ भी नहीं ऐसा है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट हमारी गाड़ी जो है वो ग्राउंड के फ्रेम में जा रही थी। मतलब ये जो इक्वेशंस है ये किसी मूविंग ऑब्जर्वर के लिए भी वैलिड होगा। ध्यान हमें ये रखना है कि अगर मैंने यहाँ पे ए बी रख दिया, अगर हम लोग displacement of A with respect to B calculate कर रहे हैं तो इस इक्वेशन में यू ए बी रखना पड़ेगा। मतलब इनिशियल वेलोसिटी भी कैसी रखनी पड़ेगी हमें, velocity of A with respect to B. At the same time acceleration भी हमें ऐसा ही रखना पड़ेगा। यहाँ पे V A B, U A B ए बी, मतलब कभी भी ऐसा नहीं यहाँ ए बी और यहाँ पे ए सी कर दिया या बी ए कर दिया, देन गलत होगा वो। मतलब आप जिसका डिस्प्लेसमेंट जिसके रिलेटिव लिख रहे हो, इनिशियल वेलोसिटी भी बिल्कुल वैसे ही पैटर्न पे एंड एक्सेलरेशन भी वैसे ही पैटर्न पे होना चाहिए। A B, A B and A B, ठीक है। एक बहुत सिंपल एग्जांपल देता हूँ, वहाँ से आपको समझ आएगा। सपोज दो डिफरेंट बॉडीज हैं, ए एंड बी, देखना, और ए की इनिशियल वेलोसिटी हमने लिख दी 10 metre per second and the acceleration of A is 2 metre per second square, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, बी की जो वेलोसिटी है वो 5 मीटर पर सेकेंड है and the acceleration of B is 1 metre per second square. अब इन दोनों का डायरेक्शन भी पता है, मतलब ए की वेलोसिटी पॉजिटिव एक्स पे और एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव एक्स पे, बी की वेलोसिटी भी पॉजिटिव एक्स पे और एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव एक्स पे। आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है, फाइंड वी ए बी, मतलब final velocity of A with respect to B at t equals 2 second, at t equal to 2 second. अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर हमें रिलेटिव नहीं पता है यहाँ तक शुरू में, तो पहले मैं अलग-अलग लिखूँ अगर मैं, तो इसको ऐसा भी कर सकता कि भाई वी ए कितना हो जाएगा after 1 second, velocity of A कितना होगा, you plus ए टी, मतलब 10 plus 2 into 1, because time is 2 second ना, तो 2 इंटू 2 लिखना पड़ेगा हमें, लिख सकते, it will be 14 metre per second. और मैं अगर वी बी निकालूं तो कितना आएगा, 5 plus acceleration of B 1 into the time 2, मतलब 7 मीटर पर सेकेंड। अब दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहा है, एक ही डायरेक्शन में दोनों मूव कर रहा है, तो मैं वी ए बी निकाल सकता एक ही डायरेक्शन में, velocity of A with respect to B, मतलब V A minus V B करने की जरूरत है, तो कितना आएगा 14 माइनस 7, 7 मीटर पर सेकेंड। ये हमने लिखा, मतलब बिना ये जो इसमें हमने मोशन के इक्वेशंस यूज किए, बट बिना उसको इम्प्रोवाइज किए, बिना उसमें रिलेटिव वाला कॉन्सेप्ट लिखे। क्या मैं इसको यहाँ से कर सकता? बिल्कुल कर सकते हैं आप। कैसे करेंगे देखिए, आप वी ए बी को U A B plus half, sorry, V को you plus A T लिखते हैं, तो U plus A of acceleration of A with respect to B into time कर सकते। तो देखिए initial velocity of A with respect to B कितना, 10 एंड 5, तो 10 माइनस 5 Plus acceleration of A two minus one acceleration of A with respect to B into time, time is two second लिख सकते। तो ten minus five, five plus two seven, देखो वही रिजल्ट आया जो इधर से आ रहा था, लिख सकते हैं ना। तो ये जब भी हम रिलेटिव के लिए ये इक्वेशंस यूज़ करेंगे तो इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब जैसे एक बहुत और भी सिंपल चीज़ कि भाई देखो रिलेटिव के बहुत फ़ायदे निकलने, बहुत ऐसे क्वेश्चन है जैसे यहाँ पे आप कहोगे कि सर यहाँ पे तो दोनों कर सकते थे हम लोग, तो क्यों रिलेटिव पे जाएंगे। बट बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे जहाँ पे रिलेटिव पे जाना ही मुनासिब होगा, तभी हम अच्छा कर पाएंगे। मान लो एक बॉल को डाउनवर्ड डायरेक्शन में प्रोजेक्ट कर दिया, थ्रो किया विथ 50 मीटर पर सेकेंड, और at the same time along the same line upward direction में एक दूसरे बॉडी को प्रोजेक्ट करते हैं विथ 80 मीटर पर सेकेंड। अब आपसे कह रहे हैं, यहां तक समझ आ रहा है, find the velocity of A with respect to B after time t equals 2 second. अब क्या करेंगे, टाइम लगाएंगे, इधर उधर कुछ करेंगे। यार बहुत आसान है, दोनों के पास जो एक्सेलरेशन है वो किधर है, दोनों के पास जो एक्सेलरेशन है वो किधर है, डाउनवर्ड से। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, क्योंकि दोनों को हमने मोशन अंडर द ग्रेविटी में के अंदर रखा हुआ है, तो ये भी जी, ये भी जी, तो यहाँ पे acceleration of A with respect to B कितना हो गया, जीरो। तो there be no change in relative velocity of A with respect to B. Definitely दोनों का अलग-अलग जो वेलोसिटी, मतलब ग्राउंड के फ्रेम में चेंज हो रहा है due to this, this acceleration. लेकिन अगर रिलेटिव की बात करें तो since acceleration of A with respect to B is zero, तो क्या होगा, there be no change in velocity of A with respect to B. तो ये कितना हो जाएगा, जो शुरू में था, शुरू में कितना था, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में थे, तो कितना लिखोगे, 50 प्लस 80, 130 मीटर पर सेकेंड लिख सकते हैं। फिर धीमे धीमे इसको डायरेक्शन पे ले जाएंगे। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको सिखाने समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ तक समझ आ गया। आप अपने मेथड से भी करिएगा। 50 प्लस जी टी, यहाँ पे क्या लिखोगे आफ्टर 2 सेकेंड्स, तो 50 प्लस 10 इंटू 2 लिखोगे। अगर जी को हमने 10 लिख दिया, इसको क्या लिखोगे, 80 माइनस 10 इंटू 2 लिखोगे, दोनों को ऐड करोगे तो फाइनली यही आएगा, लिख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से रिलेटिव वेलोसिटी थोड़ा बहुत समझ आया आपको। अब इसको ग्राफ पे ले जाएंगे, फिर कुछ अच्छे क्वेश्चंस सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, फिर टू डी में ले जाएंगे इसको कि भाई अलग-अलग एंगल पे मान लो कि ए इस तरफ मूव कर रहा है और बी इस तरफ जा रहा है, फिर क्या करेंगे, या तुम लोग उसको रिजॉल्व करके कर सकते हैं या एक शॉर्टकट मेथड भी यूज़ करेंगे, तो वो इसके बाद आएगा। तो उसमें कुछ एनसीईआरटी के भी बड़े अच्छे सवाल थे, कुछ अलग-अलग कॉम्पिटिटिव के भी हैं, आईआईटी का भी कुछ क्वेश्चन है। तो आप इसको देखते रहिए, समझते रहिए, भरोसा रखिए, समझा तो दूंगा मैं आपको, ठीक है।